सत श्री अकाल दोस्तों, TricKing चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम सनी गांधी है। दोस्तों, Mobikwik में हम कभी भी ऐड मनी करते हैं या रिचार्ज या पेमेंट करते हैं तो हमारा क्रेडिट या डेबिट कार्ड की जो डिटेल रहती है वो सेव हो जाती है और हमको वो डिटेल को रिमूव करना होता है और ऐप में कहीं भी ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा। तो एक छोटी सी ट्रिक से आप क्रेडिट या डेबिट कार्ड की जो डिटेल है वो रिमूव कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप अपना Mobikwik ऐप ओपन कीजिए। वहाँ पे आपको लास्ट में दिख रहा होगा एम वॉलेट, इसको आप क्लिक कीजिए। एम वॉलेट सबसे लास्ट में देखिए, सबसे लास्ट हिस्ट्री के बगल में। अब एम वॉलेट में आपको यहाँ पे आपके सारे कार्ड की डिटेल दिखेगी, लेकिन आपको देखिए यहाँ पे कहीं भी नहीं दिखेगा कार्ड को कैसे रिमूव करना है। ये आपके सारे क्रेडिट डेबिट कार्ड की डिटेल यहाँ पे है। अब मैं पहले आपको बता दूं, अगर आपका कोई क्रेडिट कार्ड एक्सपायर हो गया है, उसको आपको अपडेट करना है तो यहाँ से अपडेट नाउ डाल के आप यहाँ पे अपने जो कार्ड है उसका मंथ ईयर और ईयर लिख के अपना कार्ड को अपडेट कर सकते हैं, अगर आपको अपडेट करना है तो। जैसे मैं ये कार्ड एक्सपायर था, इसकी मंथ और ईयर डाल देता हूँ, पाँच और ईयर बाईस। अब देखिए अपडेट, मैं इसको क्लिक कर दिया, अब मेरा ये कार्ड ये अपडेट हो रहा है। ये देखिए मेरा कार्ड यहाँ पे अपडेट हो गया। ये Mobikwik में your credit card number detail has been update successfully. अगर हमको ये क्रेडिट कार्ड की डिटेल रिमूव करनी है, डिलीट करनी, तो उसका क्या ऑप्शन है मैं आपको अब बता देता हूँ। देखिए यहाँ कहीं भी आपको ऑप्शन नहीं दिख रहा है, एक छोटी सी ट्रिक है। आपको क्या करना है, जो क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड आपको रिमूव करना है उसको क्लिक करके पांच सेकंड तक प्रेस करके रखे रहेंगे। जैसे देखिए मैं एक कार्ड को प्रेस करके रखा हुआ पांच सेकंड तक, दस सेकंड तक। देखिए अब ये फाइव टू सिक्स फोर वाला ये क्रॉस का चिन्ह आ गया, इसको क्लिक करूंगा, अब यहाँ पे यस डिलीट कर दूंगा, ये कार्ड डिलीट हो गया। ऐसी जैसे मेरे को दूसरा कार्ड डिलीट करना है, दस सेकंड तक बस प्रेस करके रखेंगे, आपको ऑप्शन दिख जाएगा यस डिलीट। कार्ड को डिलीट करना है क्या, आप उसको यस डिलीट कर देंगे, कार्ड आपका डिलीट हो जाएगा। ऐसे एक एक करके आप सारे कार्ड को डिलीट कर सकते हैं अगर आप, आपको कोई भी कार्ड डिलीट करना है तो। ये एक छोटी सी ट्रिक से आप सारे कार्ड डिलीट कर सकते हैं। Thank you friends.
दोस्तों मैंने कम से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑफर समझाने की पूरी कोशिश की है। अगर फिर भी आपको कुछ तकलीफ आ रही है या कोई ऑफर समझ में नहीं आया तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं आपको उसमें समझा दूंगा। और फ्रेंड प्लीज़ मैं आपको फिर एक बार बोलना चाहूँगा कि आप मेरे चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you friends.